हेलो दोश्टो इस वीडियो में हम जानेंगे हिमालया लिप 52 के बारे में जानेंगे यह क्या होती है और कितने टाइपस की होती है और इसकी जो medicinal property होती है वो क्या होती है काहाँ पर इसका ओपयोग किया जाता है क्या डोज रहती है और इसी के साथ इसके क्या नुकसान हो सकते है यह सब जानकारी हम इस वीडियो में जानेंगे चले शुरू करते हैं तो सबसे पहले जानते हैं के ले 52 क्या होती है तो हमालया ले 52 एक मेनफेक्शर की जाती है यह एक हैपेटो प्रोटेक्टिव अरवल मिनरल रेमेडी है यानि हैपेटो प्रोटेक्टिव वो मेडिसें होती है या वो रेमेडी होती है जो के लीवर के पंक्सन को इंक्रीस करती है और लीवर को डेमेज होने से बचाती है जिसकी वज़े से क् लिए काफी effective है और यह एफटो productive है जिसकी वज़ाइब से है लीवर के functions को improve करती है इसको purchase करने के लिए या करिदने के लिए जो prescription होता है डॉक्टर का उसकी requirement नहीं होती है यह एक over the counter medicine है जिसको बिना prescription के भी करी सकते हैं इसके price की बात करें तो lip 52 syrup जो रहती है जो कि 100 ml की होत यह 80 रुपीज इसी तरह lip 52 टेलल की price रहती है 110 रुपीज ओर लेन प्रिप्रिट्ट्यो डी त्रप ज़र रहती है उसकी price रहती है 135 रूपीज और और यहाईज प्रिप्ट्यों के लिए लिए ड्रॉप आता है LIV52 या LIV52DS इन दोना का जो composition रहता है वो same रहता है बस इसमें जो strength होती है वो double कर दी जाती है यहाँ पर जो LIV52DS इसमें DS का जो मतलब है वो है double strength ठीक है तो इन सभी का जो combination रहता है लेकिन जो LIV52H भी होती है इसमें तोड़ा सा combination change कर दिया जाता है क्योंकि यह especially बनाई गई है hepatitis B के management के लिए ठीक है तो LIV52 जो H भी है उसका जो combination है थोड़ा सा अलग रहता है बाकि जितने भी syrup है ले प्रिप्रिटू या drop है उन सभी का combination समान रहता है ठीक है अब जानते हैं इसकी medicinal properties के वारे में तो यह एक potent apatoprotective होता है यह appetizer होता है या भूंको बढ़ाता है digestive stimulate होता है या जो digestive system होता है उसके function को भी बढ़ाता है ठीक है जिसकी वाज़े से digestion की process होती है वो अच्छे से होती है antiviral यानि जो virus की वाज़े से infection होते हैं liver में उनको भी management के लिए या ठीक करने के लिए उपयोग किया जाता है anti-inflammatory होता है liver में जो inflammation होते हैं उनको ठीक करता है immunomodulatory यानि जो immune system से response होता है उसको modification कर सकता है उसको कम या ज़्यादा कर सकता है ठीक है तो उसे बोलते है immunomodulatory तो यह एक immunomodulatory भी होता है hepatocellular regeneration promoter जो liver में cells होती है उनको regeneration को promote करता है antioxidant होता है यानि antioxidant जैसे कि जो toxicity होती है उसको बाहर करता है ठीक है तो यह एक antioxidant भी होता है hematinx जो के blood की formation को improve करते हैं उसे बोलते हैं hematinx ठीक है तो एक hematinx भी होता है अब बात करते हैं hemalaya lip 52 के opiok के बारे में कि इसका opiok किस-kis condition में किया जाता है तो इसका जो नाम है lip 52 तो यहां पर जो लिव है वो liver को प्रदस्ट करता है तो इसका जो main opiok किया जाता है वो liver से सम्मंदित रोगों की management के लिए किया जाता है ठीक है तो जैसे कि लिवर के functions होते हैं उनको improve क किया जाता है इसी के साथ जो alcohol की वजए से hepatitis होता है ठीक है अलकोल की वजए से liver damage होता है तो उस condition में भी इसका opiok कर सकती है hepatitis एक ऐसी condition होती है जिसमें के liver का inflammation हो जाता है ओके कुछ symptoms होते है hepatitis के सुरुआती symptoms जैसे कि भुखार आता है fatigue यानि कमजोरी या ठकान रहती है भूंक नहीं लगती nausea vomiting होता है heartitis के symptom होती है इसका अगला..? दार्क हम होता है.. ओके yahक है जानिस की symptom होता, तकान होता यूरिंग का कलर डार्क हो जाता है इसकिन भी यलो हो जाती है आई यलो हो जाती है तो ये सब कंडिशन होती है जॉन्डिस की तो इसका उपयोग जॉन्डिस में भी कर सकते हैं इसका उपयोग भूंक को बढ़ाने के लिए भी किया जाता है और और इसी के साथ साथ ही poor digestion जब हो जाता है तो digestion को improve करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है और weakness या तकान की condition होती है लगाता तकान होती है weakness लगाता होती है तो उस condition में भी इसका उपयोग करते हैं इसी के साथ साथ ही liver chrosis और fatty liver में इसका उपयोग किया जाता है लीवर स्रोसेस एक ऐसी कंडिशन होती है इसमें कि जो लीवर की जेल होती है वो शिकुरने लग जाती है या लीवर का जो साज होता है वो कम हो जाता है ठीक है तो इस कंडिशन में भी इसका उपयोग कर सकते हैं लीवर स्रोसेस की जो अगली स्टेज होती है वो होती है लीव तोसिया निर्वोसा यह एक ऐसी कंडिशन है जिसमें के पेसेंट को डर रहता है कि मेरा बजन न बढ़ जाए ठीक है बजन न बढ़ने की डर से वो खाना छोड़ देता है या फिर जो खाना खाता है उसको वो बोमेटिंग के तुरू बाहर निकाल देता है ठीक है तो इस में इसका उप्योग किया जाता है और प्रोटीन एनरजी माल लुट्रिसंस में इसका उप्योग किया जाता है यानि लिवर में जो टॉकसिटी हो जाती है या जहर बन जाता है उसको ठीक करने के लिए उसके मेनेजिमेंट के लिए इसका उप्योग कर सकते हैं हो सकता है वो या जो लीवर में जो toxicity होई है वो medicine की बज़े से हो सकती है या कीमो थेरपी की बज़े से हो सकती है या फिर किसी और chemical की बज़े से हो सकती है तो उन सभी condition में इसका उपयोग किया जाता है और भी इसके कई सारे उपयोग हैं में इसका जो डोज रहता है वो होता है 10 ml दिन में 3 बार ओके लिफ 52 टैबलेट का जो डोज रहता है चिल्डरन में 1 टैबलेट 3 टैम से 8 यानि एक टैबलेट देनी है दिन में 3 बार ओके और एडल्ट में वहीं इसका जो डोज रहता है वो रहता है 2 टैबलेट यानि 2 टैबल तो में इसका जो डोज रहेगा वो रहेगा हाफ टैबलेट दिन में 3 बार और एडल्ट में 1 टैबलेट दिन में 3 बार, ओके लिब 52 डोपस के डोज की बात करें तो इनफेंट जिनकी एज 0 to 6 मन्स होती है उनमें 5 बूंदेनी होती है दिन में 3 बार और जिनकी एज 7-12 महीने के होती है उनमें 10 बुंदेनी होती है दिन में 3 बार और चिल्टर जिनकी एज 12-18 मंस होती है यानि 12-18 महीने के जो बच्चे होती है उनमें 15 बुंदेनी होती है दिन में 3 बार और जिनकी उमर 18-24 महीने के होती है उन बच्चों में इसकी 20 बून देनी होती है वो भी दिन में तीन बार ओके तो ए डोज था इसका बच्चों के लिए जो के डॉप स्वम में आता है अब जानते हैं लिए 52 HP कैपसूल का क्या डोज रहता है तो चलिन रन में इसका जो डोज रहेगा वो रहेगा वन कैपसूल दिन में 3 बार और एडल्ट में इसका जो डोज रहेगा वो रहेगा टुब कैपसूल दिन में 3 बार इसको जो लेने का वेस्ट टायम होता है वो तो उस condition में इसको काने के 30 मिट बात दिया जाता है अब जानते हैं इसके शायर एफेक्ट्स के बारे में तो most of people में इसके side effects नहीं देके जाते क्योंकि यह एक safe medicine है ठीक है लेकिन कभी-कभी सिसु को पहली बार जब drop दिया जाता है तो उस condition में उसको nausea and vomiting हो सकता है जो काफी rare है वाकि यह एक safe medicine है कोई side effects इसका नहीं होता इसको pregnant moment में भी यूज कर सकते हैं और जो breast feeding मदर होती है उसमें भी इसको यूज कर सकते हैं इसका कोई side effects नहीं है तो दोश्तों यती जानकारी हिमालिया लिप 52 के बारे में आई होब आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी यदि आपको यह जानकारी अच्छी लगी है तो आप वीडियो को like और share करें ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें thanks for watching